Current affair series में आपका बहुत स्वागत है। आज है ट्वेंटी अगस्त, तो चलिए देखते हैं आज का Current affairs. और यहाँ पे daily current affair अवेलेबल है। नवंबर 2020 से आपको daily current affair मिल जाएगा, उससे पहले के मंथली करंट अफेयर अवेलेबल है। चलिए वीडियो को पूरा देखते हैं। सबसे पहले वीडियो में होता है होमवर्क, जो कि मैंने कल दिया था। Proof app has recently launch by which state government और UT for e governance. Proof app किस सरकार द्वारा स्टार्ट किया गया है ई गवर्नेंस के लिए? तो ये स्टार्ट किया गया है, जी हाँ, जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट के द्वारा। देखिए, प्रूफ ऐप जो है वो स्टार्ट किया गया है लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा के द्वारा। ये एक मोबाइल ऐप है और ये इसका फुल फॉर्म क्या है? Photographic record of online facility. इसके अंतर्गत जो भी प्रोजेक्ट चल रहा है उसका फोटोग्राफ भेजा जा सकता है गवर्नमेंट को और गवर्नमेंट एक्चुअली में एग्जामिन कर सकती है कि काम हुआ है या फिर नहीं हुआ है। करंट अफेयर सीरीज में आपका बहुत स्वागत है। चलिए देखते हैं current affair series. Question number one, scientist has found an asteroid that kill dinosaurs from earth in which country. Scientist ने अभी एक एस्ट्रॉयड का पता लगाया है जिसके कारण डायनासोर पूरे धरती से ख़त्म हो गया था। तो ये एस्ट्रॉयड एक्चुअली में गिरा था मैक्सिको में और मैक्सिको में गिरने के कारण ये बहुत ही बड़ा एस्ट्रॉयड था, ठीक है। और इसके कारण क्या हुआ था कि जो डायनासोर जो है स्पीसीज ही ख़त्म हो गए पूरे अर्थ से। इसके कारण 75% स्पीसीज पूरे अर्थ के समाप्त हो गए थे और ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट हिस्टोरिक स्टोरी है। क्वेश्चन नंबर टू पे आएंगे, which of the following is not the Indo Afghanistan project. देखिए, अभी हाल में जयशंकर जो कि हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं, उन्होंने बताया है कि इंडिया और अफगानिस्तान का जो प्रोजेक्ट चल रहा था वो बंद हो सकता है और ये सिचुएशन बहुत ही अनफेवरेबल है इंडिया के लिए। तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा प्रोजेक्ट इंडो अफगानिस्तान प्रोजेक्ट नहीं है। जी हाँ, इसका आंसर है दिरहम डैम। उसके अलावा सलमान डैम, चरंज डेलाम हाईवे और चाबहार पोर्ट, ये तीनों ही प्रोजेक्ट अफगानिस्तान प्रोजेक्ट है। थोड़ा डिटेल में जानते हैं। सलमान डैम जो कि हेरात प्रोविंस ऑफ अफगानिस्तान में बनाया जा रहा था, इसके अंतर्गत 42 मेगावाट ऑफ पावर जनरेशन किया जा सकता है। ये जो डील हुआ था सलमान डैम से रिलेटेड, ये हुआ था 2016 में। उसके अलावा एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रोजेक्ट, क्योंकि अभी अफगानिस्तान और इंडिया के रिलेशन से क्वेश्चन आने के पूरे चांस है और जैसा कि सिचुएशन है ये एक हॉट टॉपिक है।
सलमान डैम के अलावा चरांज डेलाराम हाईवे हाईवे प्रोजेक्ट है, यानी रोडवे प्रोजेक्ट है, जिसके अंतर्गत 218 किलोमीटर लॉन्ग रोड बनाने की बात रखी गई है। इसके लिए बहुत सारे काम चल रहे थे। बीआरओ यानी बोर्ड, बीआरओ यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन इसके अंतर्गत रोड बना रहे थे जो कि इंडिया को कनेक्ट करता। इस प्रोजेक्ट का क्या नाम है? ज़रांज डेलाराम हाईवे। तो बहुत अच्छे से ध्यान रखें, ज़रांज डेलाराम हाईवे। अफ़गानिस्तान में पार्लियामेंट हमने बनाया था 2015 में और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। ठीक है, अफ़गानिस्तान में हमने कंप्लीट पार्लियामेंट दिया था उनको बनाकर। उसके अलावा स्टोर पैलेस बनाया गया था जो कि 2016 में इनोग्रेट किया गया था मोदी गवर्नमेंट के द्वारा। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट प्रोजेक्ट अफ़गानिस्तान में हमारा चल रहा था। उसके अलावा हेल्थ केयर सेक्टर में हमने बहुत सारे हॉस्पिटल अफ़गानिस्तान में स्टार्ट किए थे। अफ़गानिस्तान जो है पहले रिपब्लिक था और अब वो कंप्लीट इस्लामिक कंट्री बन गया है और वहाँ पे इस्लामिक लॉ फॉलो किया जाएगा। तो ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। Mission palm oil has approved by cabinet to increase the productivity of palm oil by. देखिए, मिशन पाल्म ऑयल के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था कि हमारी गवर्नमेंट जो है national mission of palm oil start कर रही है, जिसके अंतर्गत जो रिफाइंड ऑयल होता है, जिसको जनरली घर में यूज़ किया जाता है, उसके प्रोडक्शन को बढ़ाने की बात की गई। क्योंकि हम लोग 55% के अबाउट जो है पाल्म ऑयल क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, तो उसके इंपोर्ट डिपेंडेंसी को कम करने के लिए प्रोग्राम लाया गया है। आपको बताना है ये कब तक का मिशन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये 2037 तक का मिशन है और नेशनल मिशन पाल्म ऑयल जो है वो 2037 तक का मिशन है, जिसके अंतर्गत हमें पाल्म ऑयल की प्रोडक्शन को बढ़ाना है। Cabinet committee of economic affair ने 77.45 करोड़ रुपया अप्रूवल कर दिया है। इसमें बहुत ही अच्छी सी रिपोर्ट आई है जिसमें ये बताया गया है कि पाल्म ऑयल की कल्टीवेशन भारत में किया जा सकता है। कहाँ किया जा सकता है? तो देखिए, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में ये किया जा सकता है और नॉर्थ ईस्ट इंडिया जैसे मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश में पाल्म ऑयल की खेती बहुत ही ज़्यादा मात्रा में किया जा सकता है। इसके अलावा अंडमान और निकोबार को बताया जा रहा है कि वहाँ पाल्म ऑयल कल्टीवेशन किया जा सकता है। अगर हम पूरे वर्ल्ड की बात करें तो क्वेश्चन आ सकता है कि लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन है पाल्म ऑयल का, तो वो है इंडोनेशिया। तो बिल्कुल याद रखें, इंडोनेशिया में सबसे ज़्यादा पाल्म ऑयल होता है। इंडोनेशिया, मलेशिया, थाईलैंड, इन सारे रीजन में सबसे ज़्यादा पाल्म ऑयल प्रोडक्शन होता है और उसी के पास है इंडो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, क्योंकि वो भी इक्वेटर के ही पास आता है, तो वहाँ भी पाल्म ऑयल प्रोडक्शन हो सकता है।
क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं। अगस्त 2021 में who among the following has launch Bharat EdTech. इनमें से कौन जो है वो भारत एडटेक लॉन्च किया है? इम्पॉर्टेंट प्रोजेक्ट है। देखिए ये लॉन्च किया गया है गिव इंडिया के द्वारा। गिव इंडिया ने स्टार्ट किया है भारत एडटेक, यानी कि भारत एडटेक का यहाँ पे मतलब है education through technology, online learning पे फोकस करना। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रोग्राम है। गिव इंडिया और सतवा कोलैबोरेट कर रहा है ये प्रोग्राम, जिसके अंतर्गत एक पार्टिकुलर कैटेगरी के बच्चों को ही ऑनलाइन एजुकेशन दिया जाएगा, उसके लिए स्टेप लिया जाएगा। इसके अंतर्गत थ्री से एटीन इयर्स के बच्चे जिनकी मंथली इनकम, जिनकी फैमिली की मंथली इनकम पच्चीस हज़ार रुपये है या पच्चीस हज़ार रुपये से कम है, तो वो ऑनलाइन एजुकेशन पे जा सकते हैं। क्योंकि जैसा अभी सिचुएशन है, जो बच्चे ऑनलाइन एजुकेशन के थ्रू, जिनके पास लैपटॉप वगैरह है उनको तो अच्छा है, लेकिन ऐसे बहुत सारे सेक्शन में लोग हैं जिनके पास नहीं है, तो उनके लिए ये प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है। ये प्रोग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, तो याद रखें edtech, Bharat edtech. Economic Times का ये न्यूज़ है। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आएंगे। Which country will get a new island due to an under water volcanic eruption. देखिए जनरली क्या होता है कि आइलैंड चला जाता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि वोल्केनिक इरप्शन के कारण एक नया आइलैंड आ गया है। तो जी हाँ, ये आइलैंड आया है जापान में और जापान को मिला है एक नया वोल्केनिक इरप्शन के कारण नया आइलैंड। तो यहाँ है ये पिक, ये आइलैंड क्रिएट हुआ है और ये हुआ है वोल्केनिक इरप्शन के कारण। तो याद रखें जापान में आया है नया आइलैंड। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आएंगे। Atal innovation mission in collaboration with which body started student entrepreneurship programme 3.0। देखिए अटल इनोवेशन मिशन भारत का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट मिशन है इनोवेटिव आइडियाज़ के लिए, और वो स्टार्ट कर रहा है स्टूडेंट एंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम, जिसको सेप प्रोग्राम भी कहते हैं। आपने सुना होगा वर्ड सेप। ये जो सेप प्रोग्राम है ये स्टार्ट किया जा रहा है किसके साथ? तो ये स्टार्ट किया जा रहा है डसॉल्ट सिस्टम के साथ। डसॉल्ट सिस्टम कहाँ की कंपनी है? जी हाँ, ये है फ्रांस की कंपनी। और अटल इनोवेशन मिशन के अंतर्गत ये कोलैबोरेशन करके स्टार्ट किया जा रहा है स्टूडेंट एंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम 3.0। ठीक है, देखिए अटल इनोवेशन मिशन जो है वो नीति आयोग का प्रोग्राम है और ये कब स्टार्ट किया गया था? तो ये 2016 में आया था। अटल इनोवेशन मिशन से यूपीएससी एग्जाम 2019 में ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुका है, तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। अटल इनोवेशन मिशन क्या है? एक मिशन है जिसके अंतर्गत स्टूडेंट्स में एंटरप्रेन्योरशिप लाना है। इसके लिए अटल टिंकरिंग लैब बनाया जाता है हर एक स्कूल में, जिसमें अबाउट एट टू ट्वेल्थ क्लास के जो बच्चे होते हैं उनको इनोवेटिव आइडियाज़ लाए और कुछ नए नए चीज़ें बनाए, जैसे रोबोटिक्स वगैरह स्टडी करवाई जाती है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है गवर्नमेंट का अटल इनोवेशन मिशन के अंतर्गत अटल टिंकरिंग लैब। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। Who will be the chairman of MAMI festival? MAMI festival हो रहा है, उसके चेयरमैन कौन है? ये फेस्टिवल मुंबई में हो रहा है, तो उसके चेयरमैन सेलेक्ट हुई हैं प्रियंका चोपड़ा। पहले दीपिका पादुकोण थी, जिनको हटा के अब प्रियंका चोपड़ा आ गई हैं और वो सेलेक्ट हो गई हैं चेयरमैन। मैमी फेस्टिवल क्या है? मुंबई फिल्म फेस्टिवल है जो कि स्टार्ट होने वाला है। क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। Mirabai Chanu become the brand ambassador of. Mirabai Chanu जो है वो ब्रांड एम्बेसडर किस कंपनी की बनी है? तो वो बनी है एम्बे। एम्बे तो आपने जाना जानते ही होंगे, इसके बहुत सारे प्रोडक्ट्स आते हैं जो कि घर में यूज़ किया जाता है। तो एम्बे ने सेलेक्ट किया है, बनाया है मीराबाई चानू, जिनको सिल्वर मिला था ओलंपिक में, उनको एज अ ब्रांड एम्बेसडर। देखते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे, आज का सवाल। तो छः हज़ार रुपया दिया गया है लैंडलेस लेबर को किस सरकार के द्वारा? Which government has given rupees six thousand to landless labour? इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। And friends, if you like the video please like, share and subscribe the channel, ठीक है, ताकि हमें बहुत सपोर्ट मिले। Thank you so much.